हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं cryptovel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे बात करते हैं bitcoin के बारे में। कल की लाइव में हमने ढेर सारी बातें करी थी about bitcoin and altcoin, जिसमें से अगर आपको ध्यान होगा तो हमने बात करी थी कि bitcoin कहीं ना कहीं यहाँ पे एक बुलिश पैटर्न क्रिएट कर रहा है और अगर bitcoin यहाँ पर 21,900 या 800 की जो हम रेंज कह सकते हैं इसके ऊपर स्टेबल होता है तो कहीं ना कहीं हमें कुछ मैजिकल देखने को मिल सकता है या जो मार्केट है वो बुलिश देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आप थोड़ा ध्यान से देखने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर मार्केट ने इसको एज अ फेक आउट यहाँ पे क्रिएट किया है। तो जो फॉलिंग वेज था वो बेसिकली ऊपर ब्रेक करके नीचे वापस आया है और कहीं ना कहीं अब मार्केट इसके बॉटम एरियाज को ब्रेक करने की कोशिश यहाँ पे कर रहा है। इसका सिंपल सा मतलब यह है कि मार्केट अभी भी बुलिश यहाँ पे प्रॉपरली नहीं हुआ है एंड कहीं ना कहीं मार्केट नीचे आने की कोशिश करता है। तो अगर ये लेवल एज अ रेजिस्टेंस यहाँ पे क्रिएट होता है, प्राइस नीचे आता है, थोड़ा सा रेजिस्टेंस होता है, तो प्राइसेस के अंदर हल्का फुल्का हमें ड्रॉप देखने को मिल सकता है। एंड ऑलरेडी मैंने आपको दो लेवल्स बताए थे, एक था 20,600 का और एक हमारा सेंट्रल लेवल है $20,000 का, कि ये दो जो टारगेट्स हैं वो हमें मे बी पॉसिबल है कि यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। लेकिन इतना ध्यान रखिए कि अभी तक कोई भी क्लोजिंग इसके नीचे हुई नहीं है, तो हमें थोड़ी सी बड़ी क्लोजिंग चाहिए। और इसी के साथ बात करें तो bitcoin यहाँ पर अपना वॉल्यूम ड्रॉप कर रहा है, जिसमें एक बड़ा ब्रेकआउट आने वाला है। तो वो ब्रेकआउट अभी के हिसाब से अगर नीचे हमें कोई रेजिस्टेंस बनता हुआ मिलता है आने वाले टाइम के अकॉर्डिंग, तो एक शॉर्ट की सिनेरियो में हो सकता है, नहीं तो फिर स्टिल तो मार्केट इस फॉलिंग वेज को फॉलो कर रहा है। अगर इस लाइन को मैं थोड़ा सा एडजस्ट करने की कोशिश करूँ तो आप इस लाइन को लगभग इस तरह हल्का फुल्का एडजस्ट कर सकते हैं, जिसके अकॉर्डिंग भी मार्केट कहीं ना कहीं अभी भी उसी चैनल के अंदर फॉर्मेशन यहाँ पे बना रहा है। एंड क्योंकि अब यहाँ पे वीकली कैंडल क्लोज हो चुकी है तो हम जरा इसको भी यहाँ पे ऑब्जर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने में बड़ी अच्छी लगेगी कि जो लास्ट वीक हमारा क्लोजिंग हुआ है bitcoin में वो लगभग लगभग 22,500 के ऊपर हुआ है। तो यहाँ पे एक थोड़ा सा पॉजिटिव सिम्टम है। It means कि अगर प्राइसेस थोड़ा नीचे आते हैं तो इस कैंडल के बॉटम एरिया को टेस्ट करने की कोशिश हो सकती है। उसके बाद मार्केट ऊपर जाता है, नीचे जाता है, वो चीज़ें हमें देखनी होंगी क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम में तो मार्केट एकदम साइडवेज के अंदर है, जिसको कि कवर अप यहाँ पे करना है। लेकिन ऊपर जो हमारे पास सेल जोन है वो है 29,300 से लेके लगभग लगभग 32,000 के आसपास, जहाँ पे कि अगर प्राइस जाता है तो वहाँ से अगर सेलिंग आती है तो वो और ज़्यादा बेटर यहाँ पे बन सकता है। वहीं पे बात करते हैं 4 आवर के अंदर दोबारा से, तो यहाँ पर आपको मैंने बताई दिया कि आपको थोड़ा सा भी वेट कर लेना चाहिए क्लोजिंग्स का। क्लोजिंग जैसी भी होगी उसके बाद अगर हमें एक रेजिस्टेंस मिलता है तो हम लोग फिर शॉर्ट की तरफ देखेंगे, नहीं तो फिर मार्केट जब भी इसका हाई अप ब्रेक करता है 22,950 डॉलर का, then हमें कोई भी लॉन्ग पोजीशन देखने को मिल सकती है। यहीं पे बात करते हैं ईएमए रिबन के बारे में। तो ईएमए रिबन अभी थोड़ा बहुत सपोर्ट दे रही थी बट कहीं ना कहीं ब्रेक होती हुई दिख रही है और अगर वापस प्राइस इसको ब्रेक कर जाता है रिबन सारे नीचे आ जाएंगे और कहीं ना कहीं हमें शॉर्ट पोजीशंस की तरफ थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना होगा। तो अभी भी जो मार्केट है वो इसी जोन के आसपास कहीं ना कहीं हिट कर रहा है। तो देखते हैं कि यहाँ पे हमें क्या-क्या सिनेरियोज में चेंजेस देखने को मिलते हैं और उसके अकॉर्डिंग फिर हम डिसाइड करेंगे कि हमें लॉन्ग या शॉर्ट की पोजीशंस में से कौन सी पोजीशंस यहाँ पे बनानी है। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स है, जैसे कि मैंने थंबनेल पे बताया तो वो आपको बता दूँ, मैंने आपको पहले भी एक वीडियो के अंदर ये चीज़ बताई थी कि कल और परसों, सॉरी कल और उसके बाद का जो एक दिन है वो इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि कल यानी कि 26 जुलाई को यहाँ पर फेडरल रिजर्व अपने इंटरेस्ट रेट जारी करने वाला है और उस इंटरेस्ट रेट के अंदर हम सभी को पता है कि हाइक्स यहाँ पे होंगी। और क्योंकि अभी जो इन्फ्लेशन का डेटा आया था वो पिछली बार से भी ज़्यादा था, तो यहाँ पर आपको हाइक देखने को मिलने वाली है। और 28 तारीख को यहाँ पर हम लोगों को जीडीपी देखने को मिलेगी यूएसए की, तो वो भी एक अलग ही है क्योंकि पिछली बार भी वो नेगेटिव थी, अगर और ज़्यादा नेगेटिव आती है तो हम सभी को पता है कि जो ग्लोबल मार्केट है उसके ऊपर उसका असर यहाँ पे पड़ने वाला है। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो कि आप अभी थोड़ा देख सकते हैं, एक से दो दिन आप थोड़ा चाहे तो स्टेबली ट्रेड कर सकते हैं, जिससे कि आपको एक अच्छी आइडिया लग सके। बाकी तो मार्केट में लेवल्स हैं ये जिनके थ्रू आप ट्रेड करते हैं, तो आपको अलग-अलग लेवल्स के वाइज में चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगी। और अगर आप कन्फ्यूज़ हैं, आप नहीं समझ पा रहे कि कैसे ट्रेड करना है, क्या करना है, कहाँ एंट्री करनी है, कहाँ एग्जिट करना है, कैसे स्टॉप लॉस को सेट करना है, कैसे प्रॉपर मनी मैनेजमेंट करना है, तो ये सारी चीज़ें कवर करता हूँ मैं अपने इस technical analysis कोर्स के अंदर, जिसके अंदर आपको सारी चीज़ें मिलती हैं, केवल crypto के लिए नहीं बल्कि फॉरेक्स, कमोडिटी, स्टॉक के जो चार्ट्स हैं वो भी आप ट्रेड करना यहाँ पे सीख सकते हैं। इस कोर्स की अधिक जानकारी के लिए आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस email ID pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे इस Telegram ID at the rate crypto well के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। चलिए वापस आते हैं bitcoin के चार्ट के ऊपर। bitcoin की हमने ऑलमोस्ट बात कर ली है। सीएमई फ्यूचर की बात करी जाए तो यहाँ पे तो कुछ खास अभी देखने को नहीं मिल रहा है। एंड जैसे मैंने आपको कल बताया था कि जब सीएमई फ्यूचर मंडे को स्टार्ट होगा तो यहाँ पर अगर गैप बनती है तो उसको फिल कर सकता है, तो फिलहाल में तो कोई भी गैप हमें देखने को नहीं मिली है। डोमिनेंस की बात करें तो डोमिनेंस अभी भी स्टिल साइड में है, थोड़ी सी यहाँ पे ड्रॉप हुई थी जो मेजर ट्रेंड लाइन है उसके बाद से, तो करंटली तो शॉर्ट टर्म हमें बेयरिश मिल रही है, लेकिन हाँ डोमिनेंस अगर 41.94 को ब्रेक करती है then bitcoin थोड़ा सा वीक होता हुआ हमें मिल सकता है, एल्स मार्केट जो है वो कहीं ना कहीं टेस्टिंग कर रहा है। लेकिन अगर आप डेली के अकॉर्डिंग देखें तो स्टिल मार्केट के अंदर अभी भी जो वीकनेस है वो हमें स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है। तो यहाँ का जो रिजेक्शन था, चाहे आप इस लाइन को यहाँ से ले सकते हैं या यहाँ से, तो कहीं ना कहीं bitcoin को रिजेक्शन मिला है, तो डोमिनेंस यहाँ पे लूज bitcoin कर रहा है। इसका मतलब है कि अल्ट कॉइन यहाँ पे डोमिनेंस खींच सकते हैं, लेकिन अल्ट कॉइन की भी हालत थोड़ी सी यहाँ पे डोमिनेंस वाइज थोड़ी ख़राब है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पर अभी के लिए हमारे पास जो एक लौता सपोर्ट है वो यहाँ पे 12.83 का, जिसका मार्केट अगर ब्रेक करता है तो ऑब्वियसली फिर मार्केट आपको bitcoin वाइज या फिर जो अल्ट कॉइन वाइज है दोनों वाइज यहाँ पे ड्रॉप होता हुआ मिल सकता है। यहीं पर हम लोग बात करते हैं इथेरियम के बारे में। इथेरियम के चार्ट के अंदर कल हम लोगों को एक पैटर्न मिला था, कल नहीं मतलब थोड़े दिन पहले जब हमने बात करी थी, तो उसके अकॉर्डिंग जो चीज़ें हम लोगों ने बात करी थी वो एक्जैक्टली अभी फॉलो हो रही है कि मार्केट इस लेवल को ब्रीच करेगा तो शॉर्ट का जोन बनता है, इस लेवल को ब्रीच नहीं करता है तो मार्केट हायर लेवल को टेस्ट कर सकता है जो कि इस वाली लाइन पे है, एंड ऑलमोस्ट मार्केट ने उसको टेस्ट करने की कोशिश भी यहाँ पे करी है। उसके बाद से आप देख सकते हैं यहीं से हमें रिजेक्शन फेस करने को मिला है और कहीं ना कहीं अब मार्केट के लिए जो एक सपोर्टिव जोन है, खासतौर पर बात करें इथेरियम के लिए, तो वो इसी एरिया के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। It means कि अगर इथेरियम इसको ब्रेक करता है अराउंड 1485 के आसपास में टारगेट्स को, तो मार्केट कहीं ना कहीं प्लंज नीचे की तरफ कर सकता है और 1300 जिस टारगेट की बात हम पहले भी कर रहे थे उस तक मार्केट यहाँ पे आ सकता है। हालांकि वीकली क्लोजिंग के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो वीकली क्लोजिंग सुपर हुई है, it means कि तीन वीकली क्लोजिंग अभी तक ग्रीन गई है, तो हो सकता है कि मार्केट अगर थोड़ा नीचे आए तो इसके जो लोअर पोर्शन है उसको टेस्ट कर सकता है, थोड़ा बहुत नीचे करने के बाद मार्केट ऊपर की तरफ कर सकता है। हालांकि ये वाला मंथ एंड होने वाला है, तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होगा देखना है कि किस तरह जो मार्केट है वो यहाँ पे बिहेव करता है। तो 25 तारीख तो ऑलरेडी आज यहाँ पे हो चुकी है। इसके अलावा देखते हैं कि जो मंथ एंड आएगा तो वहाँ पे हमें क्लोजिंग्स कैसी देखने को मिलेंगी। अगर आप सिर्फ ई एम ए रिबन की बात करते हैं तो ई एम ए रिबन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो सपोर्ट है वो 1423 है, लेकिन हमारे जो प्राइस वाइज सपोर्ट हमें दिख रहा है वो लगभग 1330 के आसपास है। तो इस लेवल को भी आप वेट कर सकते हैं। एंड इसी के साथ प्राइस के अंदर एक बड़ा ब्रेकडाउन आने वाला है, तो उसके लिए भी आपको तैयार यहाँ पे रहना चाहिए। बाकी ये जो रिजेक्शन मिला है इसने हम लोगों को बता दिया कि कहीं ना कहीं मार्केट थोड़ा बेयरिश जैसा हो रहा है, लेकिन स्टिल हम सपोर्ट का वेट करेंगे। सपोर्ट अगर ब्रेक होता है तो ही हमें एक कंफर्मेशन ट्रेड मिल पाएगा, नहीं तो फेक आउट जो होते हैं वो होकर भी मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है। वहीं पर बात करते हैं सीएमई फ्यूचर चार्ट के बारे में, तो यहाँ पर अभी गैप बाकी है अराउंड 1285 टू 1335, तो इसको भी आप चेकआउट यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं बाइनेंस कॉइन के बारे में। इसके अंदर भी अभी गिरावट का सिलसिला स्टिल जारी है। जो हमारा सपोर्ट है वो अभी भी टेस्ट नहीं हुआ है टू फोर्टी सेवन समथिंग के आसपास में। मार्केट ने डेफिनेटली इसको ब्रेक कर लिया था, लेकिन एक बार अगर प्रॉपरली रिट्रेसमेंट यहाँ पे या फिर इसके बॉटम लाइन 240 डॉलर के आसपास होता है, देन एक्सपेक्ट करेंगे कि मार्केट के अंदर कोई भी चेंजेस यहाँ पे देखने को मिले। करंटली अगर आप इसको देखने की कोशिश करें तो यहाँ पर एक ये अपर लाइन है, अगर मार्केट इसको ब्रेक कर पाता है तो वेल एंड गुड, नहीं कर पाता है तो फिर आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एक्सआरपी के बारे में। तो एक्सआरपी ऑलरेडी अपने सपोर्ट को तोड़ चुका है। जैसे कि मैंने कल या परसों की शायद वीडियो में आपको बताया होगा कि यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर ऐसा पैटर्न मिल रहा है। इसके बाद भी थोड़ा मार्केट ने बाउंस किया है, लेकिन उसके बाद इस चीज़ को ब्रेकडाउन यहाँ पे किया है। तो आप चाहे तो इसको हेड एंड शोल्डर बना सकते हैं, आप चाहें तो इसको एक डिसेंडिंग ट्रायंगल के फॉर्मेशंस में ले सकते हैं। और इसके अकॉर्डिंग अगर हम टारगेट्स की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं जो टारगेट है वो नीचे की तरफ लगभग 0.32 के आसपास रहने वाले हैं, जिसके ऊपर हमने कल भी यहाँ पे डिस्कशन किया था। और अगर हेड एंड शोल्डर के अकॉर्डिंग भी आप टारगेट्स लेके यहाँ पे चलते हैं तो मार्केट अराउंड 0.32 के आसपास तक नीचे ड्रॉप कर सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं डॉट के बारे में। डॉट की ट्रेंड लाइन के ब्रेक के बाद रिट्रेसमेंट हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। मार्केट ने अच्छा खासा डाउनफॉल हमें इस पॉइंट पे दे चुका है। और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखने की कोशिश करें तो डॉट अपना जो मेजर सपोर्टिव लेवल्स है उसको भी यहाँ पे ब्रेक कर चुका है। तो अभी करेंटली तो ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस है, लेकिन हाँ यहाँ पे आपको दो पैटर्न का क्लैश देखने को मिल सकता है। पहला पैटर्न हमारे पास वही वाला है, फॉलिंग वेज। अगर आप इसको यहाँ से देखने की कोशिश करते हैं तो ये अराउंड अराउंड इस तरीके से फॉर्म हो रहा है। इसका सिंपल सा मतलब है कि मार्केट अगर इसको रिस्पेक्ट करता है या कोई भी बाउंस आता है और इसके बाद यहाँ पे हमें ब्रेकआउट मिलता है 7.5 का, तो हमें 8.6 तक के टारगेट मिलेंगे, नहीं तो फिर हमें थोड़ा सा वेट यहाँ पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट बात करते हैं सोल के बारे में। सोल का पैटर्न भी स्टिल एक्सटेंड हो गया। आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं जो फॉलिंग वैसा वो थोड़ा एक्सटेंड हुआ है, बट स्टिल इस चीज़ से डिनाई नहीं किया जा सकता कि मार्केट थोड़ा सा डाउन ट्रेंड में, तो लगभग मार्केट अगर नीचे टेस्ट भी करना चाहते तो 35.7 तक टेस्ट यहाँ पे कर सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं कार्डेनो के बारे में। कार्डेनो में एक डबल टॉप जैसा फंक्शन बना है या फिर हम कह सकते हैं पैटर्न बना है। यहाँ पे आप क्लियरली इस चीज़ को ऑब्जर्व कर पाएंगे, it's first top and second top. तो अगर आप डबल टॉप के अकॉर्डिंग देखें तो कार्डेनो के पास एक लास्ट सपोर्ट मिलता है आपको अराउंड 0.47। मार्केट इसको, इसको रिस्पेक्ट करे तो वेल एंड गुड, नहीं करता तो नीचे फिर से 0.41 के आसपास के टारगेट्स यहाँ पे रहने वाले हैं। हालांकि मार्केट ने इसको ब्रेक करा था तो जो इसके हाईएस्ट पॉइंट है उसके आसपास ऑलमोस्ट मार्केट टेस्ट कर चुका है, तो यहाँ पे ज़्यादा चीज़ें तो इसमें नहीं बोल सकते, लेकिन अगर आप इसके लेवल वाइज देखें तो अब ये ही लेवल इसके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट यहाँ पे करने वाला है। तो ये फिर से आपको एक साइडवेज जोन मिल जाता है जिसका मिड अराउंड 0.47 है, बॉटम यानी कि सपोर्ट 0.41 है और रेजिस्टेंस 0.53, 54 के आसपास हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं मैटिक के बारे में। तो कल भी मैंने बताया था कि ये लाइन अगर ब्रेक नहीं होगी तो मैटिक के अंदर कोई भी पंप एक्सपेक्ट मत करना, और अगर प्राइस ऊपर जाता है, फेक आउट करता है जैसे कि यहाँ इस पॉइंट पे किया गया है, तो मार्केट आपको फिर से ड्रॉप होता हुआ मिलेगा। और ये वाले जो जोन्स हैं इस पर हम देखेंगे कि क्या हम लोगों को आगे चल के मैटिक को बाय यहाँ पे करना है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं डिसेंट्रलाइज लैंड माना के बारे में। इसके बारे में ऑलरेडी हम पहले बात कर चुके हैं, रिजेक्शन स्टिल फेस है, नीचे की तरफ मार्केट ऊपर भी गया लेकिन दोबारा से मार्केट नीचे आ रहा है, तो इस टाइम पे बुलिश हम नहीं हो सकते जब तक कि वन डॉलर ब्रीच नहीं होता माना के अंदर। नेक्स्ट पे बात कर लेते हैं सैंड टोकन के बारे में। सैंड के भी रिजेक्शन के बाद से वापस से रिट्रेसमेंट यहाँ पे चल रहा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी एक दिक्कत वाली बात यह है कि नीचे का जो ट्रेंड लाइन सपोर्ट है थोड़ा सा दूर है। अगर मैं ऊपर वाले, अ, नीचे वाली लाइन को थोड़ा सा हार्ड पोर्शंस में डालूँ तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि प्राइस में चांसेस बन सकते हैं कि 1.15 को मार्केट एक बार टेस्ट यहाँ पे कर लें। अब जो भी चेंजेस होंगे वो हमें एक या दो दिन के अंदर ही पता पड़ पाएंगे, लेकिन अभी अगर ग्लोबल मार्केट गिरता है यानी कि bitcoin गिरता है, इथेरियम गिरता है, तो यहाँ पर फिर ये टोकन्स भी थोड़ा सा ड्रॉप करके नीचे की तरफ आ सकते हैं और ये जो एक सपोर्टिव ट्रेंड लाइन है इसको मार्केट टेस्ट कर सकता है। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल है 1.5 डॉलर का, और जब तक 1.5 सेंट के अंदर ब्रेक नहीं होता मार्केट को ऊपर जाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे होने वाली है। तो ये थे दोस्तों सारे के सारे कॉइन जो कि मैंने आपको बता दिए हैं, और लगभग इनका जो चीज़ें हैं वो bitcoin के ऊपर डिपेंड होती है। तो bitcoin के एनालिसिस के बाद आप इनका एनालिसिस करते हैं तो आपको बहुत हद तक जो क्लियरिटीज़ हैं वो देखने को यहाँ पे मिल जाती हैं। तो चलिए ये थे आज के टोकन। अब चलते सीधे अपनी न्यूज़ के ऊपर। आज की सबसे पहले यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रही है टेस्ला की तरफ से, और हम सभी को पता है कि टेस्ला ने 75% जो उनके पोर्टफोलियो में bitcoin थे उसको यहाँ पे ऑलरेडी सेल कर दिया था, जो मे बी शायद 30,000 28,000 के आसपास ही करे थे, जिसमें कि उन्होंने नाइन थर्टी सिक्स मिलियन का कुछ जो कैश है वो यहाँ पे लिया था। लेकिन बहुत से लोगों को ये नहीं पता है कि आखिरकार टेस्ला ने इसको सेल क्यों किया था। तो यहाँ पे सिंपल सा एक रीज़न निकल के आ रहा है कि चाइना के अंदर क्या है, जीरो टॉलरेंस पॉलिसी चल रही है कोविड को लेकर, जिसकी वजह से वहाँ पे अभी भी लॉकडाउन्स हैं और उसकी वजह से इनकी जो सप्लाई चेन है या फिर जो मैन्युफैक्चरिंग जो सेल्स हैं वो यहाँ पे इफेक्ट हो रही हैं। और कंपनी को चाहिए कैश फ्लो ऐसे स्लो डाउन के अंदर, और मार्केट तो ऑब्वियसली डाउन है तो टेस्ला के शेयर तो बेच के वो कर नहीं सकते। तो इन्होंने यहाँ पे bitcoin को बेचा है टेस्ला कंपनी के थ्रू क्वार्टर टू के अंदर। ये पहले बेच चुके हैं तो अभी इसका कोई ज़्यादा खास असर देखने को नहीं मिलेगा। और 936 मिलियन जो है वो इन्होंने अपनी बैलेंस शीट के अंदर यहाँ पे डाल दिए हैं। तो आप कह सकते हैं कि एक तरीके से जो लिक्विडिटी है वो इन्होंने कंपनी में ऐड करी है। और एक जो फर्म है सिंगापुर बेस्ड, उनका कहना है कि अगर अभी जो 25% bitcoin इनके पास बचे हैं, जो लगभग लगभग I think 225 million के ऊपर और बचे होंगे, तो अगर उसको भी सेल कर देते हैं आने वाले टाइम के अंदर तो कोई भी सरप्राइज होने वाली बात नहीं होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर कंपनी को कैश चाहिए तो वो यहाँ पे लेंगे, क्योंकि एलोन मस्क के पर्सनल bitcoin नहीं है, टेस्ला कंपनी की होल्डिंग्स है। एलोन मस्क के पास अगर अपने खुद के पर्सनल bitcoin हैं वो बेचते हैं करते हैं तो फिर वो उनका एक पर्सनल लुकआउट बनता है। लेकिन टेस्ला ने अगर इसको बेचा है तो वो कहीं ना कहीं अपनी कंपनी में ही यूटिलाइज करेंगे, एलोन मस्क को जाके गिफ्ट नहीं करने वाले कि वो उसको फिर यूज़ यहाँ पे कर लें। अगली दोस्तों बहुत अच्छी खबर निकल के आ रही है मेटावर्स की तरफ से। अगर आपको पता है मेटावर्स क्या है, कैसे वर्क करता है, मेटावर्स में क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, तो एक अच्छी बात यह है कि इसका मार्केट कैप यहाँ पे पाँच बिलियन डॉलर का हो सकता है 2026 में। हालांकि थोड़ा सा छोटा मुझे लग रहा है, लेकिन इसमें एक पोर्शन की बात करी जा रही है जो कि है रियल एस्टेट सेल्स के बारे में। तो अगर आप ज़मीन खरीदना या बेचने के शौकीन हैं तो यस, मेटावर्स आपके लिए ओपन है, जहाँ पे कि पाँच बिलियन का मार्केट 2026 तक रेडी यहाँ पे हो सकता है। अगली दोस्तों एक बहुत कह सकते हैं कि बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है, जो कि आ रही है यूएसए के प्रेस फॉर्मर प्रेसिडेंट या एक्स प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से। और इनका कहना है कि जो अमेरिका की इकोनॉमी है वो बहुत ज़्यादा बड़े ट्रबल में है, जहाँ पे कि वो उसको रिसेशन नहीं बोलेंगे, वो उसको बोलेंगे सिर्फ और सिर्फ डिप्रेशन। हम सभी को पता है कि अमेरिका में पिछले बहुत टाइम से क्या हुआ, जब कोविड आया तो बहुत सारे नोट छापे, नोट छापने के लोगों को फ्री पैसा दिया। उसके बाद जब थोड़ी इकोनॉमी सुधरने लगी तो उसके बाद हमें पता पड़ा कि इन्फ्लेशन के नंबर 2-4% से बढ़ के सीधे 8% पे स्काई रॉकेट कर गए, जो कि अमेरिका की हिस्ट्री में 40 साल बाद ऐसा हुआ है। और इसी सभी क्यास की वजह से यही एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि हो सकता है कि हम लोगों को यहाँ पे एक रिसेशन देखने को मिले, आ, मतलब मैं प्रॉब्लली रिसेशन तो नहीं, डिप्रेशन, जिसके बारे में सब लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, क्योंकि रिसेशन से उभरना बहुत जल्दी हो जाएगा, लेकिन डिप्रेशन से उभरने में बहुत टाइम लग सकता है। लास्ट टाइम जो डिप्रेशन आया था अमेरिका में वो 1929 में आया था, जिसमें शायद 45 ईयर्स लग गए थे उस पूरी चीज़ को रिकवर करने के अंदर, जो हमने पहले की भी वीडियोस में डिस्कस किया हुआ है। लेकिन यहाँ पे बात करें तो ये सारी चीज़ें हैं, पर देखिए इसमें किसी को नहीं पता है कि रिसेशन डिप्रेशन कब आने वाला है। तो यहाँ पे आप ये चीज़ मान के चलो कि अगर इस ऐसी कोई भी कंडीशन ऑक्यूर होती है तो आप एक साल का इमरजेंसी फंड अपने बैंक अकाउंट में रख के चलो, क्योंकि एक साल के अंदर बहुत हद तक चीज़ें सुधर सकती हैं। रिसेशन डिप्रेशन जो भी आएगा वो सडनली हो सकता है, जैसे कि हमने कोविड के टाइम पे देखा था जो डंप है मार्केट्स के अंदर, तो उस टाइम पे आप पैनिक ना करो, आपके पास एक सेविंग्स हो और अगर आप कैश फ्लो में थोड़ा सा बैठे हो 30% 20%, तो हो सकता है कि आपको एक अच्छा मौका खरीदने का वापस डीप में यहाँ पे मिल सकता है। हालांकि bitcoin इथेरियम इतने ज़्यादा डाउन है कि यहाँ से और कितना डाउन जाएंगे ये सोच पाना भी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, पर देखते हैं कि क्या चीज़ें होती हैं और इकोनॉमिकल कंडीशन क्या हमें उल्लू बनाती हैं या फिर हमें सच्ची में रिसेशन या डिप्रेशन देखने को यहाँ पे मिल पाता है। अगली दोस्तों खबर आ रही है shiba inu की तरफ से, जहाँ पे कि shiba inu का जो बर्निंग रेट है वो 250% तक हाइक यहाँ पे कर गया है। जी हाँ, इन्होंने के जो कह सकते हैं ऑनर है, या आप कह सकते हो जो इनके अ, जिन्होंने इसको बनाया था, जिसका नाम है यहाँ पे रियोशाकी विजन। तो बेसिकली उन्होंने बताया था पहले ट्वीट करके कि इसका जो मैकेनिज्म है वो ढंग से वर्क नहीं कर रहा है और उसके लिए इन्होंने यहाँ पे अपोलोजाइज भी किया था कि जो स्लो रेट बर्निंग रेट से रिवॉर्ड डिस्ट्रीब्यूशन में वो कहीं ना कहीं दिक्कत यहाँ पे कर रहे हैं। उसके बाद इनका ट्वीट आता तो नहीं है, लेकिन उससे पहले हमें परसेंटेज बढ़ते हुए मिल जाते हैं। हालांकि ऑफिशियली तो टीम के साथ काम नहीं करते, लेकिन ऐसा सपोर्ट कर रहे हैं ताकि shiba inu की सर्कुलेटिंग सप्लाई को मार्केट से रिड्यूस किया जा सके। अब यहाँ पे देखेंगे तो 235% का इंक्रीमेंट हमें देखने को मिला है, जिसके अंदर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बहुत अच्छे खासे टोकन बर्न हो रहे होंगे। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं पिछले हफ्ते के बारे में, तो यहाँ पे 800% तक इसमें जंप चला गया था इसके टोकन बर्न का, जिसके अंदर 587 मिलियन टोकन बर्न हुए थे, जिसमें से आप ये कह सकते हैं कि 520 मिलियन तो सिर्फ एक ही अननोन वॉलेट ने यहाँ पे बर्न कर दिए थे, जो कि एक इंडिविजुअल वेल यहाँ पे हम कह सकते हैं shiba inu की यहाँ पे थी। तो कहीं ना कहीं तो एक बहुत बड़ी सप्लाई का चंक है और इसके पहले भी बहुत सारे ऐसे आइडेंटिफाई हुए जहाँ पे कि अननोन वॉलेट्स ने 150 मिलियन और 60 मिलियन shiba inu एक ही दिन के ऊपर डेड वॉलेट के अंदर यानी कि बर्न यहाँ पे कर दिए थे। तो टोकन बर्न करने का मतलब है कि ऐसे एड्रेस पे भेज देना जहाँ से फंड को वापस से रिकवर नहीं किया जा सकता। आज की आखिरी न्यूज़ निकल के आ रही है तेतर बिटफिनिक्स और हाइपर कोर की तरफ से, यानी कि ये बहुत बड़ी अपडेट है। इन्होंने बेसिकली यहाँ पे एक ऐप लॉन्च किया है जो कि पी टू पी ऐप की तरह वर्क करेगा और इसके अंदर आपको bitcoin लाइटनिंग नेटवर्क पेमेंट का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। तो बेसिकली इस ऐप के बारे में बता रहे हैं कि आप इसमें ऑडियो कॉल, वीडियो कॉल कर सकते हो जो कि डिसेंट्रलाइज मैनर में होने वाली है। आप टेस्टिंग कर सकते हो, फाइल्स यहाँ पे सेंड कर सकते हो। एक तरीके का चैटिंग ऐप है, जैसे कि आप आज की डेट में व्हाट्सएप या टेलीग्राम या दूसरे मैसेंजर ऐप देखते हैं, और ये पीयर टू पीयर मैनर के अंदर यहाँ पे वर्क करने वाला है, जिसमें कि ऑब्वियस बात है bitcoin के लाइटनिंग नेटवर्क आपको सपोर्ट मिल रहा है, तो पेमेंट तो आपका यहाँ पे होने वाला है। तो इसका नाम है होल पंच, जो कि आपको देखने को मिलता है, और इस पी टू पी को यहाँ पे किट रिपोर्ट के नाम से भी बताया जा रहा है। तो आपको दोनों ही चीज़ें लगभग सेम देखने को मिल जाती हैं। और अच्छी बात है कि ऐसे एप्लीकेशन अगर मार्केट में आते हैं तो आपको कुछ ना कुछ इनोवेटिव चीज़ें देखने को मिलेंगी, और कहीं ना कहीं जो आज हम सेंट्रलाइजेशन चीज़ों से थोड़ा परेशान हैं उससे कहीं ना कहीं इजाज़त मिलेगा। और ऐसी एप्लीकेशंस अगर आती हैं तो आप कितना सपोर्ट करते हो, डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में आप ये चीज़ मुझे यहाँ पे बता सकते हैं। आई होप दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो को पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो डेफिनेटली जाए शेयर करें, ताकि वो लोग भी crypto market से अपडेटेड रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर, ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.